सब्सक्राइब कीजिए अमान टेकोर्ट चैनल और दबाएं बेल बटन लेटेस्ट टेकनिकल वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए आज में बात करने वाला हूँ इस वीडियो में कि आप किसी भी वाइफाई का पासवर्ट किस तरीके से पास सकते हैं बहुत ही आसानी से अगर आपके पास कोई भी साफ्टेयर इंस्टाल है करने का या फिर नहीं है आपको किसी भी साफ्टेयर की जरूरत नहीं पढ़ेगी नहीं आपको किसी भी आईपी एडेस की जरूरत पढ़ेगी नहीं आपको कोई ब्रावजर ओपन करना पढ़ेगा सिंपली आपको एक से दो मिनट लगेगा और आप उसका वाइफाई पासवर्ट हंडेट परसेंट पा जाएंगे तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आप पासवर्ट आप किस तरीके से पास सकते हैं बिना किसी भी साफ्टियर या फिर ब्रावजर की मदद के बगेर आप यहां पर देख रहेंगे कि यहां पर वाइफाई से मैं कनेक्टेड हूँ जिस वाइफाई से कनेक्ट हूँ यहां पर उसका नाम आ रहा है तो इस आईकॉ सो करेगा कि आपका जो वाइफाई है वो किस नेटवर्क से कनेक्टेड है उसकी प्रापर्टी आपको यहां पर सो होगी तो यहां पर आप देख पाएंगे कि एकस टाइब कनेक्शन वाइफाई असल एसला नार तो इससे यह कनेक्टेड है तो आपको सिंपिली इसी वाइ फाई के उपर आपको left click करना है यानि कि इसके उपर click करना है double click करते हैं तो इससे एक और दूसरा pop-up windows open हो जाएगा जहां पर आपको नजर आएगा यहां पर general और details wireless property property disable diagnose close तो यहां पर आपको कहीं भी कुछ भी चेलने की जरूरत नहीं है सीधा आपको आना है wireless property पर इस पर click करते ही आपके पास में फिर एक options आ जाता है यहां पर आप देखेंगी कि यहां पर एक connection है connection का name है SSID है जो कि आपको so हो रही है और network access point पर और network availability जो है all user है और यहां पर फिर आपको नजर आता है दूसरा security फिर आपको click करना है security पर security पर कि जैसे ही click करते तो आपको यहां पर दिख जाता है network security की यहां पर network security की दिख रहा है लेकिन वो dotted है आपको so नहीं हो रहा है तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक box है जिसमें कोई भी tick mark नहीं है अगर हम इस पर tick करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है show character यहाँ पर टिक करते हैं तो यहाँ पर आपको show हो जाता है wifi का password number यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर show हो चुका है तो इस तरीके से आप बहुत यासानी से किसी भी application को install किया बगेर या पिर किसी भी browser को download open किया बगेर आप किसी भी wifi का password पा सकते हैं उसके computer या laptop की मदद से तो मुझे उम्मीद आप सभी लोग ये वीडियो enjoy करेंगे okay friend मिलते है next वीडियो में मुझे उम्मीद आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक करके share जरूर कर दीजिए है रखेगा